पाकिस्तान की एक अदालत ने पूर्व पीएम इमरान खान के सामने गिरफ्तारी से बचने के लिए एक शर्त रखी है। तोशाखाना मामले में सुनवाई के दौरान Additional District and Sessions के जज ने कहा कि अगर इमरान खान कोर्ट में सरेंडर करते हैं तो वो पुलिस को गिरफ्तारी का आदेश नहीं देंगे। जज जफर इकबाल ने पाकिस्तान के चुनाव आयोग की याचिका पर सुनवाई करते हुए ये बात कही। तोशाखाना मामले में इमरान खान के खिलाफ आपराधिक कार्रवाई की मांग की जा रही है। वहीं दूसरी तरफ लाहौर हाईकोर्ट ने इकबाल पार्क में रविवार को होने वाली पीटीआई की रैली पर रोक लगा दी है। कोर्ट ने कहा कि नागरिकों को अपनी आम जिंदगी जीने दें। आपको बता दें कि पीटीआई 19 मार्च को लाहौर के मीनार पाकिस्तान में इमरान खान रैली का नेतृत्व करने वाले थे। इससे पहले पाकिस्तान में हाईकोर्ट ने बुधवार को पुलिस को इमरान खान की गिरफ्तारी का अभियान स्थगित करने का आदेश दिया था। इमरान के आवास के बाहर करीब 24 घंटों तक सुरक्षा बलों और पूर्व प्रधानमंत्री के समर्थकों के बीच घमासान हुआ। इसमें पथराव, लाठीचार्ज हुआ था और आंसू गैस और पानी की बौछार की गई थी। दोनों पक्षों ने एक दूसरे पर गोलाबारी का भी आरोप लगाया है। टकराव में पैंसठ पुलिसकर्मियों समेत करीब 100 लोगों के घायल होने की सूचना है। इमरान खान ने सरकार पर गिरफ्तारी की आड़ में अपहरण करवाकर हत्या कराने की साजिश का आरोप लगाया है।